हाव रूफिक्स सैमसंग एट्विंटी वानेस सेलूलर नेट्रोक नॉट एवलेवल प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर अब सभीका तिकिराज यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है सेलूलर नेट्रोक नॉट एवलेवल प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों सेलूलर नेट्रोक यानि आपका मोबाइल नेट्रोक ठीक है अगर यहाँ पर एवलेवल नहीं है आपको नेट्रोक नहीं मिल पा रहा है तो कैसे आपको फिक्स करना होगा आज के इस वीडिय शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा किसे भी प्रोब्लिम के रिगार से जेवल नहीं है तो आप डोस्तों अपने संदा को चेख कर दीजिए है यानि की सिम कारको मॉबाइल से बाहर पे निकालना deuxième है मॉबाइल को रिश्टार्ट करना है उसके पाद सभी कर का अंधर बहर देना है इंसर्ट करना है ठीक है और चेक करके देखेया आपका प्रो लेगन के बाद फ्लाइट मोट को ऑफ कर दीजिए और करने के बाद दोस्तों आपका नेट्रोक आ चुका होगा चेक कर ले ठीक है अगर सॉल्फ हो जाते प्रॉब्लम ठीक है अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो कनेक्शन्स पे जाए मोबाइल नेट्रोक को ऑपेंड करें और दोस्तों नेट्रोक मोट को स्वीच करके देखें ठीक है 4G, 3G, 2G के बीच में या फिर आप नेट्रोक ऑपरेटर में जाके नेट्रोक को मैनुएली या तो फिर आटोमेटिकली इस बटन को अन ओफ करके यूज़ कर सकते हैं अगर आप इसको ओफ करते हैं तो मैनुएल नेट्रोक आपको डिख जाएगा आपकी एरिया में कौन सा नेट्रोक अबले वले जीओ का या फिर एटल का वो आप उसको यूज़ कर सकते हैं अगर आपका एटल से में तो एटल नेट्रोक ही यूज़ करें उसमें रिजिस्टर Cucy Lee-O see mg rare pack from treatment to request Hindi को इसिज़ आपको ध्यान पर रखना यहाँ dai आपका नेटल्म सेटिंग एक बार सेट जरू करना को से लिए जेनरल मेनेच्मेंट पे जाएए रिसेट पर क्लिक किज़िए और रिसेट network setting पर जाके reset setting पर डबा के mobile password भर देना है और network setting को reset करना है ठीक है तो इस तरहीं से दोस्तों आपका cellular network not available problem fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरहीं से आपको fix करना है by any chance अगर आपको अभी भी problem आते हैं तो wifi के मदद से software को update करके देखे अगर mobile के related कोई भी problem है तो वो software update करने के बाद fix हो जाएगा अगर आपके SIM पर ही problem है तो आप customer care को contact करके बात कर सकते हैं आपके SIM से नहीं कर पा रहा है दूसरे SIM से कर दीजिए क्योंकि दूस्तों कई बार क्या होता है SIM deactivate हो जाते हैं ठीक है कई बार SIM deactivate हो जाते हैं उसके वज़े से cellular network नहीं आपाते हैं तो आप अगर एटल सीम यूज़ कर रहा है 198 121 कॉल कर सकते हैं अगर जीओ है वाइन 977 अगर दूसरा कोई है तो आप 198 पर कर सकते हैं या फिर आप गूगल पर जाकी वी चेक सब्सक्राइब कर सकते हैं और यह दोस्तों एक चीज़ द्यान रखें आपके एरेटल सीम पर प्रोल्लेम आ रहा है तो एक लिए डूसरे वाले लेकि आपको कॉल करना है जीओ सीम पे पर और रहा है तो दूसरों को जीओ सीम ठीक है घर था यहाँ पे जितने भी solution था मैंने यहाँ पे आपको दे दिया है simply आप उसको follow कर सकते हैं, solve कर सकते हैं अपना problem अमेद करते हैं, वीडियो आपको यह पसने आओगा, thanks for watching